मुखलियाई चिकन करी जो के बहुत ही जायकिदार बनती है तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि हम आप लोगों के साथ इसकी रेसिपी शेयर ना करें तो यह मैं दो किलो चिकन करी बना रही हूँ आप परिशान नहों मैं एक किलो की इंगिरीडियन्स का भी मैं नीचे डिस्क्रेप्शन बॉक्स में लिख दूँगी आप महासा देख लिजेगा अगर आपने हाफ केजी में बनाना है तो आप वन केजी का आप आधा कर आपको मेरी हर वीडियो आप तक पहुंचने में आसानी रहेगी और आप आराम से मेरी वीडियो देख पाएंगे तो चलिए सबसे पहले हम इसके इंगिरीडियन्स और इसके बनाने का तरीखा देख लेते हैं हमने यह आप लिया है यह दो किलो चिकन 400 ग्राम दही 3 आठ से 10 हरी मिर्च का पेस्ट क्रेश किया हुआ यह मैंने वह मिर्च लिए जो बिलकुल भी तीखी नहीं होती है यह बड़ी वाली मिर्च लिए मैंने अगर आप इसको थोड़ा स्पाइसी करना चाहती है तो आप छोटी ले लेजे लेकिन इसका टैस्ट जो होता है वह अ दोले अधर कलसन का पेस्ट हरी मिर्च क्रेश की हुई और 1.5 टैस्पूर नमक इसको हम अच्छा से मिक्स कर देंगे अब हम इसको कवर करके आदा से एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे 500 ग्राम प्याज लिए हैं हमने इसको हमने इस तरह रखी से बारिक स्लाइस कर लिए है प्राइ करने के लिए 3 टी स्पून धनिया पाउडर और नमक आप अपने टैस्ट के हिसाब से मैंने यहां पर 1.5 टी स्पून से थोड़ा से जादा लिया है क्योंकि हमने चिकन मैरिनेट करते हुए भी हमने उसमे 1.5 टी स्पून नमक डाला है 1.5 टी स्पून लाल मिर्च पाउडर या आप अपने टैस्ट के हिसाब से भी ले सकती है 1.5 टी स्पून कसूरी मेती 2-3 त अपने बेजपत्ता 1.5 टी स्पून हमएट गरम मसाला पाउडर लिया है का भीघो开 म Carry अविली दिर पानीके बिख कर रहे तो कर दिया धा, उसके बाद मैंने इसके में इसको के मिक्सि में पेस्ट बना लिया है इसका और एक पोईले का पीश इसका हमने घुहा देना है इसमेजी यहाँ नहीं हमने यह उपनी कप प्रभ तेल लिया था, इसको हमने गरम अब इसमें प्यास डाल करेंगे बिसमिल्लाइब गोल्डन ब्राउन होने ता प्राय करेंगे हमारी गोल्डर ब्राउन हो चुकी है अब हम इसमें मेरिनेट किया हुआ चिकन डालेंगे अब हम इसमें मेरिनेट किया हुआ चिकन डालेंगे कि इसकी फ्लेम को हमने हाई पर कर देना है इसको हमने तीन से चार मिनट तर इसी तरीपे से दून लेना है इसमें अब हम इसमें मसाले डाइड करेंगे धनिया पाउडर मिर्ची पाउडर हल्दी पाउडर और यह नमक और यह तेज पता अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं अब हम इसको पकने के लिए रखेंगे अब इसमें एक ग्लास पानी डाल दूँए एक ग्लास पानी डालकर हम इसको दस से पंदरा मिनट के लिए कवर करके पकने के लिए रख देंगे बीच बीच में हम इसको एक आद बार चला देंगे अब हम इसमें पानी है तोड़ा अब हम इसमें यह पेस्ट डाल देंगे काजू और मगस का जो हमने बनाया था खशकाश का पेस्ट वह हम पेस्ट इसमें डाल देंगे अब कवर करके अब मीडियम अच पर दस में रख के लिए पकने की नहीं रख देंगे लेकिन बीच बीच में हम इसको चम्मस से चला देंगे क्योंकि हमने इसमें पेस्ट डाला है तो पेस्ट डालने के बाद बहुत दिहान रखना पड़ता है इसके चलाने का कहीं नीचे लगना जाए देगे इसको पूरे दस मिनट हो चुके हैं मेडियम आजपर पकते हुए और यह बहुत अच्छे से कुखो रहा है अब हम इसमें गरम मसाला पौडर डालेंगे और कसूरी मेथी को आप हाथ कर लेगा थोड़ा सा इस तरफे से क्रेश कर लेए उसके बाद आप इसमें डालें अब इसी दस मिनट में जो हमने इसको मीडियम आज पर पकाया था तो यह बहुत अच्छे से कूख हो चुका है और हमारा मसाला भी बहुत अच्छे से बुन चुका है अब हम एक चूले पर कोईले को जलने के लिए रख देते हैं और इसको दो से तीन मिनट के लिए बिल्कुछ आज पर कवर करके रख देते हैं देखे हमारे कोईला गरम हो चुका है तो मैं इसमें यह स्टील की कटोरी रखूँगी उसके ऊपर मैं यह कोईला रख दूँगी और इसमें थोड़ा सा यह इसी का यह मैं और डाल दूँगी और इसको कवर कर देंगे ताकि जो इसके इसमोख है वह बाहर ना निकले बिलक इसको इसी तरीखे से कवर करके रखूँगी यह पूरे 15 मिनिट हो चुके है अब मैं यह निकाल लूगी इसमें से बहुत ही अच्छी सी इसमोख की आ रही है अब हम इसको डिश आउट करते हैं लीजिए मुगलियाई चिकन करी बनकर तयार है यह बहुत ही जायकदार बनी हैं आप इसको घर की रोटी पराटा और तंदूरी रोटी के साथ सर्व कीजिए यह बहुत ही जायकदार लगती है और यह बनी भी बहुत ही लजीज है आप इसको जरूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी अपना फीड़बेक जरूर दीजिएगा कि मेरी ये रेसिपी आ झाल